हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। ये 7 संकेत बताते हैं कि आपके शरीर में है विटामिन सी की कमी। कौन से हैं वे संकेत, आइए एक एक करके जान लेते हैं। अलग अलग विटामिन शरीर के अलग अलग भागों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं और उन्हें स्वस्थ बनाए रखते हैं। ठीक उसी तरह से हमारे शरीर के लिए विटामिन सी बहुत ही ज़रूरी है। यह रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, शरीर की क्रियाओं के लिए ज़रूरी है। विटामिन सी एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो शरीर के सर्कुलेटरी तंत्र के क्रिया के लिए ज़रूरी होता है। यह कोशिकाओं का निर्माण भी करता है। विटामिन सी त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। विटामिन सी की कमी अगर आपके शरीर में है तो ऐसे में आपका शरीर कुछ संकेत देगा जिन्हें आपको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। कौन से वे संकेत, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले आपको पता ही है कि आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का बटन ज़रूर दबाना है ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर 1, बाल गिरते हैं और नाखून हो जाते हैं कमज़ोर। अगर आपके बाल गिरने शुरू हो गए हैं और नाखून टूटने की समस्या से आप परेशान हैं तो समझ जाएं कि आपके शरीर के अंदर विटामिन सी की कमी है। नंबर 2, मसूड़ों में सूजन। रोज़ाना विटामिन सी का सेवन करने से आपके दांत और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं। अगर विटामिन सी की कमी हो गई है तो मसूड़ों में सूजन आ जाएगा, खून भी आ सकता है, यह समस्या हो सकती है। नंबर 3, शरीर में दर्द। अगर आपके शरीर में लगातार दर्द हो रहा है तो आपको अपनी डाइट में विटामिन सी जो चीज़ों में पाया जाता है उन चीज़ों को शामिल करना चाहिए। यह शरीर के दर्द, जोड़ों के दर्द आदि को दूर करेगा, हड्डियों को मजबूत बनाएगा, इसीलिए आप इसका सेवन ज़रूर करें। नंबर 4, त्वचा हो जाती है रूखी। त्वचा रूखी बेजान अगर आपको नज़र आने लगी है तो आपके शरीर में विटामिन सी की कमी है। विटामिन सी की कमी होगी तो मुहांसे भी देखने को मिलेंगे, इसीलिए बेहतर होगा कि आप विटामिन सी युक्त चीज़ों का सेवन करें। नंबर 5, थकान। विटामिन सी की कमी से हमेशा शरीर थका थका रहता है, किसी भी काम को करने में आपका मन नहीं लगता है तो समझ जाएं आपके शरीर में विटामिन सी की कमी है। और अगला है हृदय रोग। विटामिन सी की कमी से हृदय संबंधी बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है क्योंकि यह आपकी नसों और कोशिकाओं की क्रिया को सपोर्ट करता है। विटामिन सी खून को साफ करता है और शरीर से गंदे पदार्थों को बाहर निकालने में मददगार होता है। आइए दोस्तों, अब हम आपको बता देते हैं कि विटामिन सी वाले फल कौन कौन से हैं जिनका आप सेवन कर सकते हैं। खट्टे रसदार फल जैसे कि आंवला, नारंगी, नींबू, संतरा, अंगूर, टमाटर आदि का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आप अमरूद, सेब, केला, बेर, कटहल, शलगम, पुदीना, मूली के पत्ते, मुनक्का, दूध, चुकंदर, चौलाई, बंद गोभी, हरा धनिया और पालक, इनका भी सेवन कर सकते हैं। यह भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें।